जैसे कि हमें पता है कि 12 नवंबर 2021 को प्रदेश की चयनित शालाओं में नेशनल अचीवमेंट सर्वे होगा। अब इस सर्वे के लिए हमें छात्रों का अभ्यास कराना है। अभ्यास हेतु प्रति सप्ताह राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल के द्वारा अभ्यास टेस्ट पेपर प्रेषित किए जा रहे हैं, जिनसे हमें छात्रों का अभ्यास कराना है। और इसके उपरांत हमें विश्लेषण करना है कि छात्रों को किन प्रश्नों में समस्या आ रही है, अर्थात किन प्रश्नों में छात्रों का परफॉर्मेंस लो है। इसके उपरांत इन प्रश्नों के लर्निंग आउटकम को हमें मैप करना है और पर्टिकुलर जिस लर्निंग आउटकम में छात्रों का परफॉर्मेंस लो है, इसके लिए विशेष रणनीति बनाकर छात्रों को इस लर्निंग आउटकम को प्राप्त करवाना है। इसके अतिरिक्त हमें पाठ्य पुस्तक में भी लर्निंग आउटकम दिए गए हैं, जिन्हें पाठ्य पुस्तक के पाठों से मैप करना है। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि जो पाठ्य पुस्तक के लर्निंग आउटकम है, इसकी पाठों के साथ में मैपिंग की पीडीएफ फ़ाइल हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इस पीडीएफ फ़ाइल में आपको कक्षा तीन, पाँच व आठ के लर्निंग आउटकम की पाठों से मैपिंग मिल जाएगी। इसमें बताना चाहेंगे कि जो लर्निंग आउटकम की मैपिंग है, जनपद शिक्षा केंद्र अमरवाड़ा के हमारे साथी शिक्षक श्री सुनील कुर्चे, श्री विजय शर्मा, श्री पी आर चंद्रवंशी, श्री सतीश पवार, श्री मुबीन अंसारी, श्री त्रिवेंद्र चंद्रवंशी और श्री धनेश मर्सकोले जी के द्वारा की गई है। इसमें बताना चाहेंगे कि इस पीडीएफ फ़ाइल में जो लर्निंग आउटकम की पाठों से मैपिंग की गई है, बहुत ही सावधानी से की गई है, लेकिन आप जब लर्निंग आउटकम की पाठों के साथ में मैपिंग करें तो एक बार ज़रूर चेक कर लें। हो सकता है कि हमसे कोई चैप्टर या कोई पेज क्रमांक छूट गया हो, तो आप लर्निंग आउटकम की मैपिंग करते समय एक बार इसे ज़रूर ट्रेस कर लें। आपको इस पीडीएफ फ़ाइल को केवल नमूने के रूप में दिया जा रहा है। तो आइए देखते हैं इसे हम कैसे डाउनलोड करें। इसे डाउनलोड करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब मैक्सिमम शिक्षक हमारे मोबाइल से ही यूट्यूब चलाते हैं, तो आइए देखते हैं कि मोबाइल से हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स कैसे ओपन करें और इस पीडीएफ फ़ाइल को कैसे डाउनलोड करें। पीडीएफ फ़ाइल डाउनलोड करने के लिए आप जो वीडियो देख रहे हैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको ओपन करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करने के लिए जो वीडियो का टाइटल है इसके साइड में एक एरो का निशान आपको दिखाई देगा, आपको इस एरो पर क्लिक करना है। जैसे आप एरो पर क्लिक करेंगे वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं लर्निंग आउटकम डाउनलोड लिंक दी गई है, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो ब्राउजर में लिंक ओपन होगी और कुछ ही समय में आपके सामने जो लर्निंग आउटकम की पीडीएफ फ़ाइल है वो प्रदर्शित होने लगेगी। आप देख सकते हैं लर्निंग आउटकम की जो पीडीएफ फ़ाइल है यहाँ पर दिखाई दे रही है।
अब इसे डाउनलोड करने के लिए ऊपर जो डाउनलोड का सिंबल बना हुआ है, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपकी जो पीडीएफ फ़ाइल है वो डाउनलोड होना प्रारंभ हो जाएगी। या फिर इस पीडीएफ फ़ाइल को डाउनलोड करने के लिए जो थ्री डॉट हमें दिखाई दे रहे हैं, इन पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो कुछ ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। इसमें एक ऑप्शन हमें दिखाई देगा डाउनलोड का। इस ऑप्शन पर भी क्लिक करके आप पीडीएफ फ़ाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप लर्निंग आउटकम के मैपिंग की पीडीएफ फ़ाइल डाउनलोड कर सकते हैं। ये थी लर्निंग आउटकम से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.